हेलो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सब। आज ये Profit and Loss का तीसरा सेशन है। आई होप आपने पीछे के सेशंस को देखा होगा, कवर किया होगा। शॉर्ट में हम सबसे पहले रिवाइज कर लेते हैं कि जब भी हमारा सेलिंग प्राइस कॉस्ट प्राइस से ज़्यादा होगा, यानी कि विक्रय मूल्य क्रय मूल्य से ज़्यादा होगा, ऐसे किसी भी केस में हमें प्रॉफिट होगा और प्रॉफिट परसेंटेज हमारा होगा जो हमारे प्रॉफिट की वैल्यू है divided by cost price multiplied by hundred. और अगर इसका उल्टा है, यानी कि कॉस्ट प्राइस हमारा सेलिंग प्राइस से ज़्यादा है, उस केस में फिर नुकसान होगा, लॉस होगा, हानि होगी और लॉस परसेंटेज हमारा आएगा जो नेट में हमें लॉस हुआ है divided by cost price into hundred. और हमेशा सिर्फ और सिर्फ सीपी और एसपी हो, कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस हो, ऐसा ज़रूरी नहीं है। एक और टर्म हमने सीखा लास्ट सेशन में जो कि होता है मार्क प्राइस, जिसको हम शॉर्ट में लिखते हैं एमपी। ठीक है, अगर हमें किसी चीज़ की कॉस्ट पता है, सीपी पता है, कॉस्ट प्राइस पता है, क्रय मूल्य पता है, तो कोई भी दुकानदार जो उस सामान को बेच रहा है उसको फ़ायदा भी तो कमाना है, तो इसलिए वो क्या करता है, कॉस्ट प्राइस पे एक मार्कअप करता है, कॉस्ट प्राइस को इंक्रीज़ करता है। ठीक है, और कॉस्ट प्राइस को इंक्रीज़ करके उसके मार्कअप के बाद हमें जो मिलता है वो होता है मार्क्ड प्राइस। ठीक है, ये प्रिंटेड प्राइस या अंकित मूल्य। ठीक है, ये इंक्रीज़ करने के बाद हमें मिलेगा। लेकिन मार्केट में कंपटीशन भी बहुत है, तो कई बार उसको अपने मार्क प्राइस पे Discount दे के सामान बेचना पड़ेगा ताकि उसके पास कस्टमर ज़्यादा आए। कस्टमर ज़्यादा आएंगे तो वॉल्यूम में उसको प्रॉफिट होगा, ज़्यादा बेच के प्रॉफिट होगा। तो कई बार पहले तो मार्कअप करके प्राइस बढ़ाता है ताकि फ़ायदा ज़्यादा हो, उसके बाद में थोड़ा Discount देता है ताकि कस्टमर ज़्यादा आए और नेट में प्रॉफिट उसका ज़्यादा हो। तो इसके बाद अगला आता है, जब Discount देने के बाद में वो सेल करता है तो अल्टीमेट हमें मिलता है सेलिंग प्राइस, विक्रय मूल्य। और हमारा प्रॉफिट या लॉस तो हम सिर्फ इन्हीं दो चीज़ों से डिसाइड करते हैं, कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस से, इजंट it so. ठीक है, तो अगर हमें प्रॉफिट परसेंटेज निकालना है तो उसके लिए हमें बस सीपी और एसपी चाहिए। तो एक तरह से अगर हम इस स्ट्रक्चर को ऑब्जर्व करें, इस चीज़ को ध्यान से देखें, तो पहले तो हम कॉस्ट प्राइस को इंक्रीज़ करके एक मार्कअप करके मार्क प्राइस बनाते हैं, फिर मार्क प्राइस पे Discount देके सेलिंग प्राइस मिलता है, और नेट में जो चेंज आता है सीपी से एसपी तक का, यानी कि खरीदने वाले मूल्य से, लागत मूल्य से लेके विक्रय मूल्य तक जितने पे बेचा गया, ये जो नेट में चेंज है इसी से हम प्रॉफिट या लॉस को कैलकुलेट करते हैं। तो एक तरह से मार्कअप परसेंटेज जो हमारा होगा और Discount percentage. पहले तो मार्कअप किया, फिर Discount किया, मार्कअप से हमने प्राइस को इंक्रीज किया, Discount से प्राइस को डिक्रीज किया, और उनका जो नेट चेंज है, जो नेट इफेक्ट है, वही हमारा प्रॉफिट या लॉस है, वही हमारा प्रॉफिट परसेंट होगा या फिर लॉस परसेंट होगा। ठीक है, तो अगर हमें नेट में प्रॉफिट या लॉस जानना है तो हमारे लिए इन दोनों चेंजेस को एक साथ समझना ज़रूरी है, और दोनों चेंजेस साथ में ही हो रहे हैं, पहले मार्कअप हो रहा है फिर Discount हो रहा है, तो सक्सेसिव चेंजेस है, लगातार चेंजेस है, क्रमिक चेंजेस हैं। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि एक के बाद एक छूट, दो छूट मिल जाती हैं, तीन छूट मिल जाती हैं, डिपेंड करता है। कई बार आपने सेल में भी देखा होगा, या फिर कई बार प्राइस बढ़ाने में भी होता है कि एक प्राइस बढ़ा, जैसे बीच में टमाटर का भी कुछ समय पहले हुआ था, ठीक है, कि पहले एक प्राइस में इंक्रीज आया, फिर प्राइस में इंक्रीज आया, फिर प्राइस में इंक्रीज आया, तो कई बार मार्कअप भी मल्टीपल टाइम्स होते हैं, कई बार Discount भी मल्टीपल टाइम्स होते हैं, और अगर ये ना भी हो रहे हों तब भी मार्कअप और Discount भी आपस में सक्सेसिव चेंजेस हैं। इनको सीखने के लिए हमें सक्सेसिव चेंज का कॉन्सेप्ट अच्छे से सीखना बहुत ज़रूरी है, परसेंटेज में भी और इन जनरल भी। तो फॉर एग्जाम्पल अगर हम परसेंटेज में बात करें तो अगर हम किसी चीज़ का प्राइस पहले ए परसेंट से इंक्रीज़ करें और फिर बी परसेंट से इंक्रीज़ करें, ये दो सक्सेसिव चेंज हमने किए, पहले ए परसेंट से प्राइस बढ़ाया और फिर बी परसेंट से हमने प्राइस को बढ़ाया, यानी कि हुआ क्या कि अब अगर हमें नेट चेंज निकालना है कि नेट percentage change कितना होगा, तो हम कहेंगे नेट चेंज आएगा हमारा A percent plus B percent plus A into B upon hundred. ठीक है, टोटल ये हमारा पर नेट चेंज आएगा, नेट percentage change, यानी कि A plus B plus A B upon hundred. क्या ये बात समझ में आती है? फॉर एग्जाम्पल कि पहले हमने किसी चीज़ का प्राइस ट्वेंटी परसेंट से इंक्रीज़ किया और फिर ट्वेंटी फाइव परसेंट से इंक्रीज़ किया, दोनों इंक्रीज़ हैं। हमेशा जब भी हम नेट percentage change की बात करेंगे तो हमें जो percentage change है वो हमेशा साइन के साथ में लिखना है। अगर इंक्रीज़ है तो पॉजिटिव साइन होगा, अगर इंक्रीज़ है तो पॉजिटिव साइन होगा, और अगर डिक्रीज़ है तो घट रहा है तो फिर निगेटिव साइन होगा, माइनस साइन होगा। तो नेट में चेंज कितना आएगा इस केस में, twenty percent plus twenty five percent plus twenty into twenty five divide by hundred, यानी कि बीस प्लस पच्चीस हो जाएगा पैंतालीस, प्लस बीस गुणे पच्चीस पाँच सौ बटे दस सौ, यानी कि पाँच, पैंतालीस प्लस पाँच यानी कि पचास परसेंट का चेंज आएगा। क्या ये बात समझ में आती है? ठीक है, और ये तो तब है जबकि दोनों ही इंक्रीज हैं, पर कभी दोनों डिक्रीज भी हो सकते हैं, कभी एक इंक्रीज और एक डिक्रीज भी हो सकता है। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल हमने पहले बीस परसेंट से प्राइस को इंक्रीज किया और फिर पच्चीस परसेंट से घटाया, या ऐसे समझ लो पहले हमने मार्कअप किया बीस परसेंट से और फिर Discount दिया पच्चीस परसेंट का, तो नेट में चेंज कितना आएगा? यहाँ पे क्या है, क्योंकि हम साइन के साथ में लिखेंगे plus twenty minus twenty five plus twenty into minus twenty five divided by hundred. तो जब एक हमारा पॉजिटिव होगा एक निगेटिव होगा, तो जो तीसरा टर्म है हमारा ये निगेटिव हो जाएगा, यानी कि बीस माइनस पच्चीस तो माइनस पाँच आ जाएगा और माइनस पाँच, यानी कि नेट में दस परसेंट का डिक्रीज हुआ, यानी दस परसेंट का लॉस होगा, क्योंकि हमने मार्कअप और Discount के हिसाब से बात करें तो दस परसेंट का नुकसान होगा, क्योंकि निगेटिव में आया है दस परसेंट। ठीक है, क्या ये बात क्लियर होती है? और अगर दोनों ही डिक्रीज होते तो एक बार हमने ट्वेंटी परसेंट से डिक्रीज किया और एक बार ट्वेंटी फाइव परसेंट से डिक्रीज किया, तब नेट में चेंज कितना आएगा? Minus twenty minus twenty five plus minus twenty into minus twenty five, क्योंकि दोनों ही हमारे निगेटिव हैं, डिक्रीज हैं, तो नेट में ये टर्म हमारा तीसरा टर्म पॉजिटिव हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, यानी माइनस का पैंतालीस प्लस का पाँच, यानी कि नेट में चालीस परसेंट का डिक्रीज आएगा। ठीक है, तो ये बात तो समझ में आ गई होगी कि जब भी सक्सेसिव चेंज होगा, Percentage change होगा, Successive percentage change, तो ये कभी भी एडिशन के बराबर नहीं होगा कि आपने पहले वाले परसेंटेज को दूसरे वाले परसेंटेज में ऐड कर दिया, ऐसा कभी भी नहीं करना है, ये कभी भी बराबर नहीं होगा। ठीक है, ये बात समझ में आनी चाहिए। अब यही सेम चीज़ जैसे हम परसेंटेज में कर रहे हैं, ठीक ऐसे ही हमें Ratio में भी ये चीज़ करना समझ में आना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल कि हमने पहले ट्वेंटी परसेंट का इंक्रीज़ कराया और फिर ट्वेंटी फाइव परसेंट से डिक्रीज़ किया, तो नेट में चेंज क्या आना चाहिए? पहले हम ट्वेंटी ट्वेंटी परसेंट से इंक्रीज़ करा रहे हैं, ट्वेंटी परसेंट यानी कि कितना होगा? एक बटे पाँच, फ्रैक्शन में हम लिखते हैं ट्वेंटी परसेंट को एक बटे पाँच, यानी कि पाँच में एक का हमने इंक्रीज़ किया, पाँच में एक का इंक्रीज़ किया, यानी कि पहले अगर वैल्यू पाँच थी तो पाँच से हो गई छः। फिर हमने ट्वेंटी फाइव परसेंट का डिक्रीज़ किया है, ट्वेंटी फाइव परसेंट कितना होगा? एक बटे चार, लेकिन इस बार क्योंकि डिक्रीज़ है, घटा रहे हैं हम, तो चार में हम एक को घटाएंगे, यानी कि अगर पहले ये वैल्यू चार थी तो बाद में हो जाएगी चार माइनस एक तीन। ठीक है, पहले वाली वैल्यू हमने यहाँ लिखी और बाद वाली वैल्यू यहाँ पे लिखी। ठीक है, तो पहले अगर चार थी तो बाद में तीन हो गई। अब ये दोनों चेंजेस एक साथ हुए हैं तो नेट चेंज कितना होगा? इसके लिए आप क्या करोगे, इन दोनों वैल्यूज़ को, लेफ्ट साइड की दोनों वैल्यूज़ को आपस में मल्टीप्लाई करोगे और राइट साइड की दोनों वैल्यूज़ को आपस में मल्टीप्लाई करोगे। लेकिन उससे पहले अगर कुछ कैंसिल आउट हो सकता है तो कैंसिल कर देंगे। लेफ्ट साइड वाले को राइट साइड से कैंसिल कर सकते हैं, जैसे कि चार और छः को दो से काट सकते हैं, दो से काटेंगे यहाँ दो बचेगा, यहाँ पे तीन बचेगा, तो पाँच दूनी दस आ गया और तीन त्रिका नौ आ गया, यानी कि दस रुपये में अगर हमने पहले सामान को खरीदा था या पहले अगर सामान दस वैल्यू थी तो बाद में इफेक्टिव वैल्यू हो गई नाइन, यानी दस से नाइन हो गई, यानी कि वन का चेंज आया है और डिक्रीज हुआ है वन का, यानी कि नेट में कितना हुआ है वन का डिक्रीज, और कितने में हुआ है टेन में, यानी माइनस वन बाई टेन, तो नेट में हमारा टेन परसेंट का डिक्रीज हुआ है। क्या ये बात समझ में आती है? ठीक है, क्या ये बात क्लियर होती है? एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, तो एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, फिर क्वेश्चंस पे चलते हैं। अब जैसे हमने पहले 33.33% का इंक्रीज किया और बाद में 16.66% का डिक्रीज किया, तो पहले हम इंक्रीज कर रहे हैं 33.33% से एक बटे तीन से एक बटे तीन हो गए, ठीक है, और एक बटे तीन से अगर हम डिक्रीज कर रहे हैं तो अगर पहले वैल्यू इंक्रीज किया है तो तीन से, अगर पहले वैल्यू तीन थी तो बाद में थ्री प्लस वन फोर हो जाएगी, पहले तीन थी बाद में तीन से चार हो गई, और इसके बाद में हमने डिक्रीज किया है सोलह दशमलव छः छः परसेंट से, जो कि होता है एक बटे छः, और क्योंकि यहाँ पे घटा रहे हैं, डिक्रीज कर रहे हैं, कम कर रहे हैं, यानी कि छः में एक की कमी आएगी, तो अगर पहले वैल्यू छः रही होगी तो बाद में पाँच हो जाएगी, ठीक है, दो से कट सकता है तो यहाँ तीन बचेगा, यहाँ पे दो बचेगा, फिर तीन त्रिका नौ लेफ्ट साइड में आ गया, राइट में आ गया पाँच दूनी दस, यानी कि नौ से दस हो गई ये वैल्यू। एक का इंक्रीज आया है, लेकिन एक का इंक्रीज किस में आया होगा, नाइन में एक का इंक्रीज आया है, ठीक है, तो ये वैल्यू हो जाएगी plus one by nine. Clear है? ठीक है, और अगर ये जो इंक्रीज था हम इसको कहते हैं कि ये मार्कअप था हमारा, कि हमने पहले कॉस्ट प्राइस में मार्कअप किया thirty three point three three percent का मार्क प्राइस बनाने के लिए, और उसके बाद में Discount दिया है sixteen point six six percent का, तो पहले ये जो ऊपर वैल्यू आ रही है ये हमारा मार्कअप है और फिर Discount है, और जो नेट में हमें वैल्यू मिलेगी ये हमारा प्रॉफिट या लॉस होगा। तो क्योंकि यहाँ पे हमें वन बाई नाइन का इंक्रीज हुआ है तो ये हमारा प्रॉफिट होगा, लाभ होगा, और परसेंटेज टर्म्स में कितना होगा, क्योंकि वन बाई नाइन है तो ये हो जाएगा eleven point one one percent, ग्यारह दशमलव एक एक परसेंट। क्या ये बात समझ में आती है? ठीक है, और अगर कोई भी रैंडम वैल्यू होती जैसे वन बाई नाइन का हमें परसेंटेज में चेंज करना है तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देते, सौ बटे नौ परसेंट होता, ठीक है, क्योंकि ये तो हमें बड़ी ही कॉमन वैल्यू है तो इसका तो परसेंटेज में वैल्यू हमें पता होना चाहिए, बट बाकी अगर कोई और रैंडम वैल्यू आता है तो उसके लिए भी हमें पता कर लेंगे। ठीक है, अब क्वेश्चंस करना शुरू करते हैं और हर एक क्वेश्चन में समझते चलेंगे कैसे हमें अप्रोच करना चाहिए था। पहला क्वेश्चन लेते हैं आज का। फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है Ramlal marks up his goods by forty percent and gives a discount of ten percent. पहले मार्कअप किया है अपने सामान को, गुड्स को फोर्टी परसेंट से, और फिर एक Discount दिया है टेन परसेंट का, तो उसका नेट प्रॉफिट परसेंटेज कितना होगा? ठीक है, जैसे कि हम जानते हैं कि जो भी हमारा नेट प्रॉफिट परसेंटेज है वो मार्कअप परसेंट और Discount परसेंट का जो नेट चेंज है वही हमारा प्रॉफिट परसेंटेज आता है, प्रॉफिट या फिर लॉस, ठीक है। और मार्कअप हमेशा इंक्रीज होगा, Discount हमेशा डिक्रीज होगा। तो अगर हमने पहले चालीस परसेंट से प्राइस को बढ़ाया है और फिर डिक्रीज किया है दस परसेंट से, तो नेट में चेंज कितना होगा? अगर हम परसेंटेज से निकालेंगे तो क्या करेंगे, plus forty minus ten plus forty into minus ten divide by hundred, यानी कि प्लस तीस माइनस चार, यानी कि ट्वेंटी सिक्स परसेंट का इंक्रीज होगा। यही हमारा प्रॉफिट आ जाएगा। क्या ये बात समझ में आती है? ठीक है, ओके। तो हमारा नेट में ट्वेंटी सिक्स परसेंट का प्रॉफिट आ जाएगा। लेकिन जैसे हमने रेशियो का मेथड सीखा है तो रेशियो के मेथड से इसको करके देखते हैं, रेशियो के मेथड से ज़्यादा आसान पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा, देखते हैं। तो पहले हमने मार्कअप किया है फोर्टी परसेंट का, फोर्टी परसेंट यानी कितना हुआ टू बाई फाइव, यानी कि पाँच में हमने दो की वृद्धि की है। तो पहले अगर सामान पाँच का था तो पाँच से बढ़ा के सात का कर दिया। इसके बाद में Discount दिया है टेन परसेंट का, टेन परसेंट यानी कि एक बटे दस, यानी कि दस के सामान को हमने एक का Discount दिया है, यानी कि दस के सामान को नौ का कर दिया है। क्या ये बात समझ में आती है? तो नेट में ये चेंज कितना होगा, पाँच इंटू दस पचास हो जाएगा और नौ इंटू सात तिरसठ हो जाएगा, यानी कि पचास पे तेरह का प्रॉफिट हुआ है, तेरह का इंक्रीज है, ठीक है। तो अगर पचास पे तेरह का इंक्रीज है तो सौ पे कितने का होगा, मल्टीप्लाई बाई टू कर देंगे, थर्टीन इंटू टू, यानी कि नेट में ट्वेंटी सिक्स परसेंट का चेंज होगा, पॉजिटिव इंक्रीज होगा, यानी कि प्रॉफिट होगा छब्बीस परसेंट का। ऑप्शन बी हमारा आंसर हो जाएगा। क्लियर है? ठीक है भाई। नेट में कितना आ रहा था, थर्टीन बाई फिफ्टी, और वन बाई फिफ्टी हमारा होता है टू परसेंट, तो थर्टीन बाई फिफ्टी आ जाएगा ट्वेंटी सिक्स परसेंट। क्लियर है? अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला सवाल कह रहा है a trader allows a twenty percent trade discount and a thirty percent cash discount. तो पहले तो ट्वेंटी परसेंट का ट्रेड Discount देता है, दोनों ही Discount की वैल्यूज है हमारी, और फिर थर्टी परसेंट का कैश Discount देता है। ये क्वेश्चन हमारा SSC CGL प्री दो हज़ार तेईस में आया है। सारे हम जो नए क्वेश्चन हैं, लेटेस्ट क्वेश्चन हैं, वही क्वेश्चंस लेंगे जो लेटेस्ट टाइप के क्वेश्चंस आ रहे हैं। पिछला क्वेश्चन भी हमारा एग्जाम क्वेश्चन ही था, ठीक है। और फिर अगर लिस्ट प्राइस यानी कि अंकित मूल्य हमारा, सूची मूल्य यानी कि अंकित मूल्य, मार्क प्राइस अगर हमारा बारह सौ रुपये है तो सेलिंग प्राइस क्या होगा, जबकि दो Successive Discount दिए हैं, एक ट्वेंटी परसेंट का और एक थर्टी परसेंट का। तो नेट में चेंज हमारा क्या आएगा, तो ट्वेंटी परसेंट का Discount मतलब कितना हुआ ये माइनस ट्वेंटी, और फिर thirty minus thirty plus minus twenty into minus thirty by hundred, यानी कि माइनस फिफ्टी प्लस सिक्स, यानी कि चवालीस परसेंट का डिक्रीज हुआ है, है कि नहीं, ठीक है। और हमसे विक्रय मूल्य पूछा है, तो अगर चवालीस परसेंट में डिक्रीज किया हंड्रेड परसेंट में, यानी कि जो विक्रय मूल्य होगा हमारा कितना होगा, फिफ्टी सिक्स परसेंट होगा। सेलिंग प्राइस हमारा fifty six percent of mark price हो जाएगा, ठीक है, यानी कि वैल्यू हो जाएगी fifty six upon hundred into twelve hundred, दो जीरो से दो जीरो कट गया, बारह इंटू छप्पन, बारह छंग बहत्तर का दो, हासिल लगा सात, बारह पंजे साठ, सात, सिक्स सेवेंटी टू रुपीज़, यही हमारा आंसर हो जाएगा। क्या बात समझ में आती है? ठीक है, ओके। और यही सेम चीज़ अगर हम रेशियो से करते तो पहले हम ट्वेंटी परसेंट का Discount दे रहे हैं, यानी कि दस में दो का Discount दे रहे हैं एक तरह से, ठीक है, दस में दो का Discount दे रहे हैं तो बचेगा कितना, आठ बचेगा, ठीक है, दो का Discount दे रहे हैं तो आठ बचेगा, यानी कि दस से हमने वैल्यू आठ कर दी। फिर थर्टी परसेंट Discount दिया, यानी कि दस से सात कर दी, नेट में चेंज कितना आएगा, टेन इंटू टेन हंड्रेड, आठ सत्ते छप्पन, यानी कि अगर पहले वैल्यू सौ थी, यानी मार्क प्राइस हमारा सौ था क्योंकि दो बार Discount दिया है, तो जो सेलिंग प्राइस हमारा वो छप्पन होगा, ठीक है, और सौ की वैल्यू हमें दी है बारह सौ, यानी कि सौ इंटू बारह बारह सौ, तो अगर बारह सौ हमारा मार्क प्राइस है तो सेलिंग प्राइस कितना होगा, छप्पन इंटू बारह। क्लियर है? कोई दिक्कत? दोनों ही तरीकों से करना सीखना है, ठीक है। जहाँ पे Percentage आसानी से लगेगा वहाँ Percentage से कर लेंगे, जहाँ पे रेशियो से आसानी से हो जाएगा वहाँ पे रेशियो से कर लेंगे। अभी दोनों साथ में इसलिए सीख रहे हैं ताकि दोनों ही तरीके समझ में आए कहाँ पे हमें कैसे वैल्यूज़ लेनी है, ठीक है, और कितनी आसानी से हमारे लिए क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं कई बार। अगला क्वेश्चन लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है a shop provides flat fifty percent discount on one shirt while another shop provides two successive discounts of thirty percent and thirty percent. तो if the difference in the bill is rupees forty three, तो कॉस्ट क्या होगा शर्ट का? अगर एक दुकान एक शर्ट पे पचास प्रतिशत की छूट प्रदान करती है और एक दूसरी दुकान है जो कि तीस परसेंट तीस परसेंट की दो छूट प्रदान करती है, ये दिखाने के लिए कि देखो हमारे यहाँ पे छूट जो है वो तीस परसेंट तीस परसेंट कुल मिला के साठ परसेंट है, है कि नहीं? पर असल में छूट कितनी है ये पता लगाना है, है कि नहीं? वास्तव में जो वो कह रहे हैं क्या उतना ही छूट मिल रहा है? तो अगर फिफ्टी परसेंट पहले केस में है, दूसरे केस में कितना होगा, minus thirty minus thirty plus minus thirty into minus thirty by hundred, यानी कि माइनस सिक्सटी प्लस नाइन, यानी कि नेट में इक्यावन परसेंट की छूट है। पहले वाले केस में पचास परसेंट की छूट है, दूसरे वाले केस में इक्यावन परसेंट की छूट है, यानी कि डिफरेंस कितना है? ये पहले वाले में पचास परसेंट की छूट है, दूसरे में इक्यावन परसेंट की छूट है, डिफरेंस हमारा सिर्फ एक परसेंट का है, और यही एक परसेंट की वैल्यू हमें क्वेश्चन में दी है रुपीज़ तिरालीस। अगर एक परसेंट तिरालीस है तो पूरा अमाउंट हो जाएगा जो हमारा कितना आ जाएगा, तिरालीस सौ, ऑप्शन डी क्लियर है, ठीक है। और अगर हम रेशियो में करते तो पहला Discount भी हमारा तीस परसेंट यानी दस से वैल्यू हमने सात की है और फिर दस से वापस सात की है, यानी कि दस इंटू दस सौ से हमने वैल्यू कर दी है उनचास, इक्यावन का डिक्रीज है, ठीक है। अगला क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है cost price of an article is decreased by ten percent. पहले डिक्रीज किया हमने टेन परसेंट से और फिर इंक्रीज किया है ट्वेंटी परसेंट से, यानी पहले हमने कॉस्ट प्राइस में डिक्रीज किया यानी कि दस से हमने कीमत को कर दिया है नौ, फिर इंक्रीज किया है ट्वेंटी परसेंट से यानी कि दस से हम कर देंगे बारह, इजंट it so? दस से बारह कर दिया है या कह दो बीस परसेंट यानी कितना है एक बटे पाँच, पाँच से हमने कर दिया है छः। नेट में मामला क्या बना, दस इंटू पाँच, अगर पहले वैल्यू पचास थी तो बाद में हो गई नौ छक्का चौवन, और बाद की वैल्यू हमें पता है फिफ्टी फोर की वैल्यू पाँच सौ चालीस दी है, यानी कि एक यूनिट हमारा दस के बराबर है, तो वास्तविक क्रय मूल्य क्या होगा पचास इंटू दस यानी कि पाँच सौ रुपये। क्या बात समझ में आती है? ओके ठीक है, अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला सवाल कह रहा है shopkeeper gives a twelve percent additional discount on the discounted price. एक दुकानदार रेडियो के अंकित मूल्य पर after giving an initial discount twenty five percent, यानी कि एक दुकानदार रेडियो के अंकित मूल्य पर पच्चीस प्रतिशत की पहले तो छूट देता है और उस छूट को देने के बाद में जो प्राइस हमको मिला उस पर वापस से वो बारह परसेंट की छूट देता है, यानी कि दो Successive Discount है, पहले पच्चीस परसेंट का फिर बारह परसेंट का, ठीक है। पच्चीस परसेंट मतलब कितना हुआ एक बटे चार, यानी कि चार के सामान को तीन का कर दिया उसने। फिर बारह परसेंट का और Discount दिया है, बारह परसेंट कितना होगा, देखो चार परसेंट हमारा होता है एक बटे पच्चीस, यानी बारह परसेंट होगा तीन बटे पच्चीस, ठीक है, यानी कि पच्चीस के सामान को बाईस का कर दिया। तो नेट में दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, पच्चीस सौ को सौ, बाईस दिया छाछठ, यानी कि सौ के सामान को छाछठ रुपए का कर दिया, ठीक है। और हमें किसकी वैल्यू दी है, अंतिम विक्रय मूल्य की, यानी जितने बेचा गया, ठीक है। तो सौ तो हमारा मार्क प्राइस है, छाछठ हमारा सेलिंग प्राइस है, छाछठ की वैल्यू हमें दी है सेवन नाइन्टी टू रुपीज़। कितना हो जाएगा, ग्यारह से काट दो छः बार जाएगा, ग्यारह सत्तर सतहत्तर बहत्तर, फिर छः से काट दो बारह बार जाएगा, यानी कि छाछठ इंटू बारह है तो हमारा मार्क प्राइस कितना हो जाएगा सौ इंटू बारह, बारह सौ रुपये। कहीं कोई समस्या? ठीक है, ऑप्शन ए हमारा आंसर हो जाएगा। ओके, अगला क्वेश्चन लेते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है three successive discounts of 15%, 20% and 25% are given, what will be the net discount in percentage. Net discount क्या होगा? तो एक तरीका तो यह है कि दो दो की वैल्यू लेके हम नेट में चेंज निकाले परसेंटेज में फॉर्मूला लगा के, या तीन के लिए भी फॉर्मूला होता है, बट उतना लंबा करने की बजाय हम देखते हैं कि क्या रेशियो के मेथड से हम इसको आसानी से निकाल सकते हैं। पहले पंद्रह परसेंट का Discount दिया है, पंद्रह परसेंट कितना होगा? पाँच परसेंट होता है हमारा एक बटे बीस, यानी कि पंद्रह परसेंट हो जाएगा तीन बटे बीस। और Discount दिया है यानी कि बीस को हमने सत्रह कर दिया है, बीस की वैल्यू को, ठीक है। फिर हमने ट्वेंटी परसेंट का Discount दिया है, बीस परसेंट कितना हुआ एक बटे पाँच, यानी कि पाँच को हमने चार कर दिया है। और तीसरा है ट्वेंटी फाइव परसेंट यानी कि एक बटे चार, यानी कि चार को हमने तीन कर दिया है। नेट में चेंज कितना आएगा? चार से चार कट जाएगा, बीस पंच सौ और सत्रह तीन इक्यावन, यानी कि सौ से वैल्यू हो गई है इक्यावन, यानी कि उनचास का डिक्रीज आया है। यही हमारा, क्योंकि ऑलरेडी हमें सौ में ही चेंज निकाल रहे हैं तो परसेंटेज हो जाएगा फोर्टी नाइन परसेंट। ऑप्शन सी कितना आसानी से हो गया, क्या बात समझ में आती है? ठीक है, तो Ratio Method को प्रॉपरली हमको हर एक क्वेश्चन में प्रैक्टिस करना है ताकि इससे हम आसानी से क्वेश्चन को कर सकें। अगला सवाल करते हैं, और क्वेश्चंस इस टाइप के काफ़ी आ रहे हैं रिसेंट ईयर्स में, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है बारह परसेंट, बीस परसेंट और पच्चीस परसेंट, यही सेम वैल्यूज, ठीक है, पंद्रह बीस पच्चीस था, ठीक है। बारह बीस और पच्चीस कर लेते हैं। बारह परसेंट हमारा कितना होगा? तीन बटे पच्चीस, अभी हम ऑलरेडी थोड़ी देर पहले देख चुके हैं, ठीक है, तीन बटे पच्चीस, यानी कि अगर वैल्यू पहले हमारी पच्चीस थी तो पच्चीस से हो गई बाईस छूट देने के बाद। बीस परसेंट यानी कि एक बटे पाँच, यानी कि पाँच से वैल्यू हो गई है चार, और पच्चीस परसेंट यानी कि एक बटे चार, यानी कि चार से वैल्यू हो गई तीन, चार से चार कैंसिल आउट हो जाएगा और तो कुछ कटेगा नहीं, पच्चीस इंटू पाँच हो जाएगा एक सौ पच्चीस और बाईस तिया हो जाएगा छाछठ, एक सौ पच्चीस से वैल्यू हो गई हमारी छाछठ, ठीक है। हमें निकालना है नेट में Discount कितना होगा, ठीक है। तो ये नेट में हमारा Discount, ये डिफरेंस कितना आ रहा है एक सौ पच्चीस और छाछठ के बीच में, उनसठ का फर्क आ रहा है, इजंट इट सो। अगर हम एक सौ पच्चीस को आठ से मल्टीप्लाई कर दें, वन ट्वेंटी फाइव इंटू एट, तो एक हज़ार हो जाएगा, ठीक है। और अगर हम इसको आठ से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो फिफ्टी नाइन को भी एट से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो हमें पता चल जाएगा Discount कितना आ रहा है हज़ार में। तो फिफ्टी नाइन इंटू एट कितना होगा, फिफ्टी नाइन इंटू एट हमें निकालना है। देखो जब भी उनसठ इंटू आठ करना है तो हम क्या करेंगे, साठ इंटू आठ करके आठ घटा देंगे, यानी चार सौ अस्सी माइनस आठ आ जाएगा चार सौ बहत्तर। और चार सौ बहत्तर ये Discount है कितने में, हज़ार में, और क्योंकि परसेंटेज में हमें निकालना है तो सौ में निकालना होगा, तो बस एक अंक पहले दशमलव लगा देंगे तो 47.2% हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। क्या ये बात समझ में आती है? ठीक है, अगला क्वेश्चन करते हैं। अगर सेशन पसंद आ रहा है तो सेशन को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर अब तक चैनल को सब्सक्राइब आपने नहीं किया है तो ज़रूर से कर लीजिएगा और अपने दोस्तों में भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। जो भी ग्रुप्स आप फॉलो करते हो वहाँ पे फैला दीजिएगा ताकि और भी लोगों को इसका बेनिफिट हो सके। ठीक है, आप लोगों के लिए इतना एफर्ट कर रहे हैं तो डेफिनेटली इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा, आपसे वो प्राइस डिमांड कर रहे हैं, और लाइक ज़रूर कीजिएगा अगर आपको पसंद आए, और कोई फीडबैक है तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा, या फिर आपको पसंद आया है तो भी आप कमेंट कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है three successive discounts of 25% each on the mark price of an item are together equivalent to a single discount. किसी वस्तु के अंकित मूल्य में 25% की लगातार तीन क्रमिक छूटें दी गई हैं तो ये किस एकल छूट के बराबर होंगी? हमने 25% की तीन लगातार छूट दी है, 25% कितना हुआ? एक बटे चार, यानी कि चार पे एक की छूट दी है, यानी कि अगर चार रुपये का सामान था तो तीन का हो गया, लेकिन ऐसा एक बार नहीं किया है, लगातार तीन बार किया है। ठीक है, तो नेट में मामला कितना बनेगा? इधर तो आ जाएगा लेफ्ट साइड में चार का क्यूब यानी कि चौंसठ, और राइट साइड में आ जाएगा तीन का क्यूब यानी कि सत्ताईस, यानी कि चौंसठ से सामान हो गया सत्ताईस का। चेंज कितना आया? चौंसठ माइनस सत्ताईस यानी कि चौंतीस प्लस तीन सैंतीस, सैंतीस का कमी हुई है। ठीक है, परसेंटेज में वैल्यू कितना होगा? यह है सैंतीस बटे चौंसठ, परसेंटेज में निकालना है। देखो सैंतीस बटे चौंसठ को क्या हम लिख सकते हैं? बत्तीस बटे चौंसठ। समझाने के लिए पूरा लिख रहे हैं, अदरवाइज बत्तीस प्लस चार प्लस एक करके आप सैंतीस बना लोगे, प्लस चार बटे चौंसठ प्लस एक बटे चौंसठ। ठीक है, ऐसा क्यों किया है समझ लेते हैं। बत्तीस बटे चौंसठ कितना होगा? फिफ्टी परसेंट है ये तो। चार बटे चौंसठ हुआ एक बटे सोलह, और एक बटे सोलह हमारा हो जाएगा सिक्स पॉइंट टू फाइव परसेंट, और फिर बचा एक बटे चौंसठ यानी चार बटे चौंसठ का भी वन फोर्थ, यानी कि सिक्स पॉइंट टू फाइव का वन फोर्थ जो कि आ जाएगा वन पॉइंट फाइव सिक्स परसेंट लगभग। टोटल कितना हो गया? पचास छः छप्पन एक सत्तावन दशमलव पच्चीस और पैंस छप्पन इक्यासी सत्तावन दशमलव आठ एक परसेंट। ये हमारा आंसर हो जाएगा। क्या बात समझ में आती है? ऑप्शन बी क्लियर है। तो कैलकुलेशन करते समय भी हम कितनी आसानी से उस कैलकुलेशन को करेंगे यही डिसाइड करेगा। ठीक है, और जितना कम हम एग्जर्शन लेंगे उतना ही ज़्यादा एग्जाम में हमें हेल्प मिलेगा, ज़्यादा से ज़्यादा सवाल भी कर पाएंगे, समय भी हमारा बचेगा और साथ में दिमाग भी हमारा फ्रेश रहेगा ताकि ज़्यादा क्वेश्चंस को इफेक्टिवली कर सके, ब्लॉक ना हो जाए। ठीक है, क्योंकि दिमाग भी थक जाता है एक समय के बाद, इज़न्ट इट सो? तो हमें हमेशा नए नए तरीके सीखते रहना है, किन तरीकों से हम क्वेश्चन को स्मार्टली कर सकते हैं, आसानी से कर सकते हैं, अच्छे से कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि यदि पाँच परसेंट, दस परसेंट और पी परसेंट की क्रमिक छूटें इकतीस दशमलव छः परसेंट की एकल छूट के बराबर है तो पी का मान क्या होगा? यहाँ पे हमें क्या है कि एक वैल्यू अननोन दी हुई है बट नेट चेंज हमको जो आया है वो तो दिया हुआ है।
ठीक है, नेट चेंज की वैल्यू कितनी दी है, 31.6% है नेट चेंज, मतलब कि Discount, नेट Discount हमें दिया है। ठीक है, तो पहले हम 5% का Discount कर रहे हैं, 5% कितना होता है, एक बटे बीस, यानी कि 20 की वैल्यू 19 हो जा रही है, 20 का सामान 19 में दे रहे हैं। फिर हम 10% का Discount कर रहे हैं, यानी कि एक बटे दस, यानी 10 का सामान 9 में दे रहे हैं। और फिर पी परसेंट का Discount दे रहे हैं। ठीक है, तो इसको लिखने की ज़रूरत नहीं है ऐसा, या फिर लिखेंगे तो फिर 100 का सामान 100 माइनस पी पे दे रहे हैं। नेट में क्या मामला बन रहा है कि 31.6% की छूट दे रहे हैं, यानी कि अगर 100 का सामान है 31.6 कम हो जाएगा, कितना बचेगा, बचेगा 68.4, या फिर 1000 का है तो फिर अगर 1000 का है तो बचेगा 684। क्या ये बात समझ में आती है? ठीक है, अब थोड़ी सी काटा पीटी कर लेते हैं। पहले 9 से काट लेते हैं, 9 से काटेंगे 684 को, कितना बचेगा, नौ सत्ते तिरसठ, नौ छक्का चौवन, छिहत्तर बचा। फिर 19 से काटा, 4 बार गया। ठीक है, अब ये ऊपर की वैल्यू से ये 1000 को काटते हैं, 10 से काटा 1 0 गया, 20 से काटा 5 बार गया, यानी कि ये वैल्यू कितना आ गया, पाँच अनुपात चार। ये पाँच अनुपात चार जो वैल्यू आया है ये इस रेशियो का वैल्यू आया है। ठीक है, जिसलिए कि कह रहा था कि hundred is to hundred minus P नहीं लिखते हैं क्योंकि यहाँ पे पाँच अनुपात चार आएगा। ठीक है, क्या ये बात समझ में आती है? एक बार फिर से इसको देख लेते हैं। देखो, पहले हमने 5% Discount दिया, यानी कि 20 से 19 का कर दिया, फिर 10% यानी 10 से 9 का कर दिया। तीसरा वाला वैल्यू हमें पता नहीं है, लेकिन नेट में चेंज आया है हमारा 1000 से 684 का हो गया। अब हमने 9 से काटा, 9 से गया ये 76 बार, फिर 19 से काटा 4 बार गया, ऐसे ही 10 से काटा 1 0 गया, 20 से काटा 5 बार गया, यानी कि पाँच इस टू चार हमारा नेट में ये तीसरा वाले चेंज की वैल्यू आ गई। और अगर 5 से वैल्यू 4 हुई है यानी कि 1 का डिक्रीज है, और 1 का डिक्रीज कितने में है, 5 में है, यानी कि पी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 20%। क्या ये बात समझ में आती है? ऑप्शन बी क्लियर है। ठीक है, अगला क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, a shopkeeper offers the following discount schemes for buyers on an article. एक दुकानदार किसी वस्तु पर खरीदारों के लिए निम्नलिखित छूट योजनाएं प्रदान करता है।
पहला ऑप्शन है two successive discounts of ten percent and fifteen percent, दस प्रतिशत और बारह पंद्रह प्रतिशत की दो क्रमिक छूट। दूसरा ऑप्शन है buy five get two free, पांच खरीदें और दो मुफ्त पाएं। क्वेश्चन ये पूछा है which scheme has the maximum discount percentage, कौन सी स्कीम में मैक्सिमम Discount percentage होगा, क्वेश्चन ये पूछ रहा है। ठीक है, तो पहले वाले केस में कितना है टेन परसेंट और फिफ्टीन परसेंट की दो क्रमिक छूट, तो नेट में चेंज कितना आ जाएगा भाई, पहले दस से किया नौ, फिर बीस से किया सत्रह, पंद्रह परसेंट यानी कि तीन बटे बीस। ठीक है, तो नेट में चेंज कितना आ गया, ये दो सौ से हो गया सत्रह नवैया, ठीक है, दो सौ से एक सौ तिरपन यानी कि सैंतालीस की कमी आई है। Percentage में कितना होगा फोर्टी सेवन बाई टू यानी कि minus twenty three point five percent. Clear है? तो पहले वाले केस में तो twenty three point five percent का डिक्रीज है, दूसरे वाले केस में कितना चेंज है, पांच खरीदें दो मुफ्त पाएं। देखो इसका मतलब क्या हुआ कि मान लो कि एक आइटम हमारा सौ रुपए का था, तो हमने पांच खरीदे तो हंड्रेड इंटू फाइव हमने पाँच सौ रुपये दिए और दो हमको फ्री मिल गए, जो फ्री मिले हैं वो भी तो सौ रुपए के थे, यानी कि कितने के फ्री मिले, दो सौ रुपये हमें नहीं देने पड़े। टोटल प्राइस बना हमारा सात सौ रुपये जिसका हमने सामान लिया, लेकिन हमने सामान के लिए पैसे दिए हैं सिर्फ पाँच सौ रुपये, यानी कि जब हमने पाँच खरीद के दो फ्री में पाए तो जो फ्री में मिले हैं वही हमारा Discount है। क्या बात समझ में आती है? तो दो का हमें Discount मिला है, टोटल हमने कितने खरीदे हैं, पाँच खरीदे थे और दो और मिल गए, टोटल सात मिले हैं। ठीक है, और सात में से दो फ्री मिले हैं तो Discount हमारा हो जाएगा, Discount percentage हो जाएगा टू बाई सेवन और वन बाई सेवन हमारा होता है चौदह दशमलव दो आठ परसेंट, तो टू बाई सेवन हो जाएगा twenty eight point five six percent. और जाहिर सी बात है ज़्यादा Discount कहाँ पे मिल रहा है हमको, दूसरे केस में, तो हमारा ऑप्शन बी आंसर हो जाएगा। क्लियर है? क्या बात समझ में आती है? ठीक है, अगला क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है shopping mart offers four different discount schemes for buyers on an article. एक दुकानदार किसी वस्तु पर खरीदारों के लिए निम्नलिखित छूट योजनाएं प्रदान करता है। ठीक है, चार ऑप्शंस हैं, हमें बताना है कि कौन सी स्कीम में मैक्सिमम Discount percentage मिल रहा है। पहला केस है हमारा पंद्रह प्रतिशत की दो क्रमिक छूट, दूसरा है थर्टी परसेंट की Discount, एक Discount थर्टी परसेंट का, तीसरा केस है दो खरीदे एक मुफ्त पाएँ, चौथा है पांच खरीदे तीन मुफ्त पाएँ। अगर हम सी और डी को कंपेयर करें, पहले वाले केस में हमें दो खरीदने पे एक मुफ्त मिल रहा है, यानी कि जब हम छः खरीदेंगे तब तीन मुफ्त मिलेंगे, और दूसरे और डी वाले ऑप्शन में पांच ही खरीदने पे तीन फ्री मिल जा रहे हैं, तो ज़्यादा Discount किस में होगा, सी में छः खरीदने पे तीन फ्री मिलेंगे कंपेरेबल बनाने के लिए, ठीक है ना, और डी में हमें पांच ही खरीदने पे तीन फ्री मिल जा रहे हैं, यानी कि ज़्यादा Discount कहाँ पे है हमें, ज़्यादा Discount ऑप्शन डी में है, तो वैसे ही ऑप्शन सी हमारा आंसर नहीं होगा, है कि नहीं। सारी वैल्यूज़ को क्या निकालने की ज़रूरत है, अगर हम दो दो को कंपेयर करके पहले ही एक एक वैल्यू को हटा दें तो जो बचेंगे उनको कंपेयर कर लेंगे।
ठीक है, क्या ये बात समझ में आती है? सिमिलरली ऑप्शन ए और बी में बात करें तो ए में दो सक्सेसिव छूट है पंद्रह परसेंट की और बी में एक तीस परसेंट की छूट है। देखो जब भी दो सक्सेसिव छूट होंगी सेम वैल्यू की, या ठीक है, जब भी दो हमारी सक्सेसिव छूट होंगी सेम वैल्यू की, जैसे यहाँ पे पंद्रह परसेंट की दो छूट है, तो कितना नेट में Discount आएगा हमारा, माइनस फिफ्टीन, माइनस फिफ्टीन प्लस में फिफ्टीन इंटू फिफ्टीन यानी plus two point two five percent. लेकिन अगर हमें ऑब्जर्व यहाँ पे क्या करना है कि नेट में हमारा क्या बना, minus thirty plus two point two five percent, यानी कि जो हमारी नेट में छूट होगी वो थर्टी परसेंट से कम होगी। जब हमें पंद्रह परसेंट की दो छूट मिली है तो पंद्रह पंद्रह जोड़ के तो तीस आ रहा है, लेकिन दोनों जो छूट का नेट इफेक्ट होगा वो तीस परसेंट से कम होगा जब वो Discount है, जब घटा रहे होंगे। जब बढ़ा रहे होते, अगर पंद्रह पंद्रह परसेंट से दो इंक्रीज हम करते तो वहां पे क्या होता, वहां पे होता प्लस पंद्रह प्लस पंद्रह प्लस टू पॉइंट टू फाइव, यानी कि वो तीस परसेंट से ज़्यादा होता। ठीक है, लेकिन जब घटा रहे होंगे तो ये जो टोटल वैल्यू है, एक सेकंड, इनइक्वालिटी के साइन लगाने से पहले तो ध्यान देना पड़ेगा। ठीक है, ये हमारा नेट में जो छूट है वो तीस परसेंट से कम होगी। ठीक है, क्या बात समझ में आती है? नेट में जो छूट आएगी वो हमारी तीस परसेंट से कम आएगी, तो ज़्यादा छूट हमको मिल रही है ऑप्शन बी में। ऑप्शन ए को भी चेक करने की जरूरत नहीं थी, अगर कभी भी ऐसा दिया हो, चाहे यहाँ पे पंद्रह परसेंट की बजाय दो छूट मिलती, दस परसेंट और बीस परसेंट की, तब भी कहानी यही रहती। ठीक है, तो ऑप्शन ए भी हमारा आंसर नहीं हो सकता, ऑप्शन बी और डी में ही हमें चेक करना था। बी में तीस परसेंट की छूट मिल रही है, डी में कितनी मिल रही है, पाँच खरीदने पे तीन फ्री मिल रहे हैं, यानी कि कुल हमको मिल रहे हैं आठ, जिनमें से तीन मिल रहे हैं फ्री, तो नेट में Discount हो जाएगा तीन बटे आठ का, और एक बटे आठ हमारा होता है साढ़े बारह परसेंट, यानी कि तीन बटे आठ हो जाएगा साढ़े सैंतीस परसेंट। सबसे ज़्यादा छूट हमको मिल रही है ऑप्शन डी में। ऑप्शन डी यानी कि जो डी वाला ये ये ऑप्शन है। आंसर हमारा क्या होगा, आंसर होगा ऑप्शन सी, कि ऑप्शन सी में डी छुपा है, तो ये भी ध्यान देना है लास्ट में। ठीक है, अदरवाइज पूरा क्वेश्चन सही करके भी गलत हो सकता है। क्या बात समझ में आती है? ठीक है, अगला सवाल करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है shopkeeper offers the following discount schemes for buyers on an article. इस बार भी चार ऑप्शन है। Under which scheme will the selling price be maximum. देखो सारे के सारे Discount है, लेकिन क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है सेलिंग प्राइस कब मैक्सिमम होगा। ठीक है, और हमको पता है कि जब मार्क प्राइस में हम Discount घटाते हैं तब हमको मिलेगा सेलिंग प्राइस। तो अगर Discount ज़्यादा होगा, अगर Discount मार्क प्राइस तो सेम ही है मान लो, ठीक है, तो अगर सौ में से हम पाँच रुपये का Discount देंगे तो सेलिंग प्राइस हमारा हो जाएगा पचानवे, अगर दस का Discount देंगे तो हो जाएगा नब्बे। बेसिकली जब भी हमारा जितना Discount ज़्यादा होगा उतना ही हमारा सेलिंग प्राइस कम होगा, इजंट इट सो? ठीक है, तो जब हमारा Discount बढ़ेगा सेलिंग प्राइस कम होगा। क्वेश्चन हमसे पूछा सेलिंग प्राइस कब मैक्सिमम होगा, तो अगर सेलिंग प्राइस मैक्सिमम करना है तो मिनिमम Discount देना पड़ेगा। तो एक तरह से क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है मिनिमम Discount कौन से ऑप्शन में है।
ठीक है, मिनिमम Discount कौन से ऑप्शन में है, क्या करेंगे? अब यहाँ पे देखो एक चीज़ है जो हमारी कि सारी की सारी वैल्यूज, एक छूट हमारी तीस परसेंट की है, दो सक्सेसिव छूट यहाँ पे बीस और तीस जोड़ के तीस हो रहा है, दो सक्सेसिव छूट है पच्चीस और पाँच ये भी तीस हो रहा है, और दो सक्सेसिव छूट है पंद्रह की ये भी जोड़ के तीस हो रहा है। तो ऐसे केस में हमें क्या करना होगा, जबकि हमको जो छूट मिले वो सबसे कम मिले ताकि सेलिंग प्राइस मैक्सिमम हो। सेलिंग प्राइस मैक्सिमम यानी कि मिनिमम Discount. मिनिमम Discount कब होगा भाई? जो भी ये वैल्यूज हमारे, हम ऑप्शन ए बी और सी को देखेंगे तो इनमें से किसी भी ऑप्शन में जो हमें Discount मिलेगा वो थर्टी परसेंट से कम मिलेगा, इजंट इट सो? क्योंकि नेट में क्या आएगा मामला भाई, दो Discount अगर हमारे बीस परसेंट दस परसेंट मिले तो पहले बीस परसेंट घटाएंगे फिर दस परसेंट घटाएंगे, लेकिन उसके बाद में तो पॉजिटिव करेंगे ना twenty into ten by hundred, यानी कि ये तो इन एनी केस तीस परसेंट से कम होगा Discount. ठीक है, तो ऐसा कोई भी ऑप्शन हमारा सही नहीं हो सकता, मैक्सिमम Discount हमारा ऑप्शन डी होगा जब एक छूट हमें तीस परसेंट की इफेक्टिवली मिलेगी। क्या ये बात समझ में आती है? तो बिल्कुल आसान सवाल था, इसमें कोई भी कैलकुलेशन करने की कहीं पे भी ज़रूरत नहीं थी। ठीक है, लेकिन, लेकिन एक और चीज़ सीख लेते हैं कि अगर ऑप्शन डी हमारा नहीं दिया होता तब इसका आंसर क्या करते हैं हम? अगर ऑप्शन डी हमारा नहीं होता उसको हटा देते हैं, ठीक है, कि ऑप्शन डी नहीं है, अब आंसर क्या होगा? ठीक है, तो सबसे हमें क्या चाहिए कि जबकि सबसे कम Discount हो, मिनिमम Discount कब होगा, मिनिमम कब होगा और मैक्सिमम Discount कब होगा। ठीक है, मिनिमम Discount हमारा तब होगा जब, क्योंकि इन सब केसेस में सम सेम आ रहा है, टोटल सेम आ रहा है, ठीक है, तो मिनिमम Discount हमारा तब होने वाला है, एक सेकंड, ये मिनिमम Discount तब होने वाला है जबकि ये जो वैल्यू है ये हमारी मैक्सिमम हो। जब ये वैल्यू मैक्सिमम होगी तब Discount मिनिमम होगा, क्योंकि ये तो Discount को कम कर रहा है ना, ऐड कर रहे हैं इस वैल्यू को, और जब ये वैल्यू मिनिमम होगी तब मैक्सिमम Discount होगा। ठीक है, और क्योंकि क्या ये बात समझ में आती है, ठीक है, तो ये वैल्यू हमारी मैक्सिमम कब आने वाली है, मैक्सिमम कब आएगी, जब ये दोनों वैल्यूज हमारे दोनों Discount सेम होंगे, यानी पहले वाले केस में मैक्सिमम आएगी ये वाली वैल्यू, यानी Discount मिनिमम होगा, मिनिमम Discount हमारा आएगा two discounts of fifteen percent each. जितना ज़्यादा पास होंगे दोनों Discount की वैल्यूज उतना ही ज़्यादा ये वैल्यू आएगी हमारी जो ऐड होगी, और उतना ही कम हमारा Discount हो जाएगा। ठीक है, और मिनिमम तब आएगा जब ज़्यादा से ज़्यादा ये वैल्यूज दूर होंगी हमारी, यानी कि हमारे ऑप्शन बी में दूर है, यानी कि एक Discount पच्चीस परसेंट का और एक Discount पाँच परसेंट का। ठीक है, क्योंकि पच्चीस इंटू पाँच एक सौ पच्चीस, पंद्रह इंटू पंद्रह दो सौ पच्चीस, बीस इंटू दस दो सौ, तो वैसे भी आप कैलकुलेट करके देख सकते हो। ठीक है, लेकिन ये तभी देखना है जबकि हमारे सम जो है पंद्रह प्लस पंद्रह तीस, पच्चीस प्लस पाँच तीस, बीस प्लस दस तीस, जब भी सम सेम आ रहा हो, अदरवाइज आपको पूरा नेट में चेंज देखना पड़ेगा। ठीक है, ओके, ये तब के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जबकि कैलकुलेशन थोड़ा सा मुश्किल हो, अदरवाइज तो निकाल भी सकते हो आप, पर जितना समय बचा लो, सेकंड सेकंड कीमती है। अगला सवाल करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है the mark price of an article is 40% more than its cost price. यानी कि पहले हमने मार्कअप किया, 40% ज़्यादा है, 40% अधिक है क्रय मूल्य से, 40% यानी कि दो बटे पाँच, यानी कि अगर सीपी हमारा 5 था तो 5 से हमने अंकित मूल्य कितना कर दिया, 7, 5 से 7 पे चले गए हैं। क्वेश्चन पूछ रहा है at what percentage less than the mark price should it be sold to have no profit no loss, यानी कि हमें 5 रुपए पे ही बेचना है। पहले हमने 5 से बढ़ा के 7 किया, ठीक है, अब अगर 5 पे ही बेचना है तो 7 से घटा के वापस 5 करना पड़ेगा। क्या ये बात समझ में आती है? पहले हमने मार्कअप किया 5 से 7 का और फिर 7 पे 5 का Discount देंगे, 7 से 5 पे वैल्यू लाएंगे यानी कि 2 का Discount देंगे, तभी तो वैल्यू सेम आएगी। तो पहले हमारा सीपी था 5, 5 से मार्कअप करके हमने इसको किया 7, 7 हमारा मार्क प्राइस है। अब वापस से हमारा सेलिंग प्राइस भी 5 ही करना है हमको, यानी कि 7 से 5 पे लाना है, यानी कि 2 का Discount होगा। कितने में 2 का Discount होगा? 7 पे, यानी माइनस टू बाई सेवन, दो बटे सात कितना होगा? Twenty eight point five six percent होगा, twenty eight point two eight percent गलती से लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक, ऑप्शन बी आंसर होगा, बट ये twenty eight point five six percent होगा। क्लियर है? ठीक है, यहाँ पे हम ये कह रहे थे कि मार्कअप में हमने 5 से 7 किया है, तो अब 7 से 5 करेंगे Discount देके, और तभी तो नेट में चेंज हमारा 35 का था, 35 का ही रहेगा, ठीक है, जितने का था उतने का ही रहेगा। तो 7 से 5 कर रहे हैं यानी कि 2 का डिक्रीज कर रहे हैं, साथ में दो बाई सात। क्लियर है? अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला सवाल करें, शॉपकीपर ने अगर किसी वस्तु का मूल्य 50% अधिक अंकित किया है और अंकित मूल्य में 20% की छूट भी दी है तो लाभ का प्रतिशत क्या होगा? पहले तो 50% ज़्यादा अंकित किया है, यानी कि सीपी अगर हमारा 50% यानी वन बाई टू, सीपी अगर 2 था तो 2 से हमारा मार्क प्राइस हो गया है 3, तो पहले तो मार्कअप किया है 2 से 3 किया है, फिर अंकित मूल्य पर 20% की छूट दी है, 20% यानी कि एक बटे पाँच, यानी कि 5 का सामान 4 का बेच रहा है। नेट में मामला हमारा बना क्या, पहले 2 से काट लेते हैं, 2 बार जाएगा, यानी कि 5 का सामान वो 6 में बेच रहा है एक तरह से। नेट में 1 का प्रॉफिट है 5 में, 5 में 1 का प्रॉफिट है यानी कि एक बटे पाँच, ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट होगा। क्या बात समझ में आती है? ऑप्शन ए, ठीक है। अदरवाइज अगर हम परसेंटेज में निकालते हैं तो पहले 50% का इंक्रीज किया है और फिर डिक्रीज किया है, 20% से नेट में चेंज निकाल लेते हैं, पर ज़रूरत नहीं है, ऐसे आसानी से हो जाएगा। अगला सवाल करते हैं। Okay, next question, a dealer marks his goods at 20% above the cost price. पहले 20% का मार्कअप किया और इसके बाद में एक Discount किया है 15% का ऑन द मार्क प्राइस, तो गेन और लॉस परसेंटेज क्या होगा? 20% का मार्कअप यानी कि 5 का सामान पहले 6 का किया है, फिर 15% का Discount किया है 15% यानी कितना हुआ तीन बटे बीस, यानी कि बीस के सामान को सत्रह का किया है। नेट में मामला क्या होना, बीस पंचे सौ, सत्रह संगा एक सौ दो, सौ का सामान एक सौ दो में बेच रहा है, यानी कि दो परसेंट का प्रॉफिट है। ठीक है, ऑप्शन बी। यहाँ पे इसलिए नहीं काटा दो से, मतलब छः और बीस को काट भी सकते थे, पर इसलिए नहीं काटा क्योंकि सीधे सीधे पाँच इंटू बीस करके हमारा सौ वैल्यू आ रहा है, तो डायरेक्टली हमको दिख जाएगा परसेंटेज। ठीक है, तो क्यों अननेसेसरी काट पीट के उसको छोटा करें और फिर वापस से सौ पे लेके आए, क्योंकि परसेंटेज में ही तो निकालना है। ठीक है, ओके, अगला क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है mark price of an article is forty percent above its cost price. एक वस्तु का अंकित मूल्य उसके क्रय मूल्य से चालीस प्रतिशत अधिक है, यानी कि अगर क्रय मूल्य हमारा पाँच है, चालीस परसेंट यानी दो बटे पाँच, तो पाँच से सात कर दिया हमने। फिर क्वेश्चन कह रहा है यदि इसका विक्रय मूल्य अंकित मूल्य का तिहत्तर दशमलव पाँच परसेंट है, विक्रय मूल्य अंकित मूल्य का तिहत्तर दशमलव पाँच परसेंट है, यानी कि Discount कितना दे रहे हैं हम, Discount आ रहा है यहाँ पे twenty six point five percent का। लेकिन एक तरह से ये समझ लो कि अगर अंकित मूल्य हमारा एक हज़ार रुपये होता तो विक्रय मूल्य होता सात सौ पैंतीस, यानी कि पहले तो सीपी पाँच से मार्क प्राइस सेवन सात किया हमने, फिर मार्क प्राइस को घटा रहे हैं, तो अगर मार्क प्राइस हमारा हज़ार था तो Discount दे रहे हैं हज़ार से हमने उसको कर दिया सात सौ पैंतीस। नेट में चेंज क्या आएगा, क्या ये बात समझ में आती है, क्या ये बात समझ पा रहे हो? पहले हमने सीपी से एमपी किया तो पाँच से सात वैल्यू किया है, फिर सात से फिर हज़ार से सात सौ पैंतीस किया है, seventy three point five percent किया अंकित मूल्य का। ठीक है, नेट में हो गया पाँच इंटू हज़ार, ये हो गया पाँच हज़ार, ये वैल्यू सात इंटू सात सौ पैंतीस, सात सत्ते उनचास सौ, और सात इंटू पैंतीस कितना होगा, दो सौ दस प्लस पैंतीस दो सौ पैंतालीस, यानी कि इक्यावन सौ पैंतालीस, यानी कि कितना डिफरेंस आ रहा है, एक सौ पैंतालीस ज़्यादा है, एक सौ पैंतालीस का प्रॉफिट है कितने में, पाँच हज़ार में, परसेंटेज में निकालना है तो फिफ्टी हमारा वन परसेंट होगा। ठीक है, पाँच इंटू उनतीस एक सौ पैंतालीस होता है। ठीक है, और पाँच हमारा कितना है, zero point one percent into twenty nine आ जाएगा टू पॉइंट नाइन परसेंट। क्लियर है, ऑप्शन बी। कोई समस्या? ठीक है, समझ में आती है बात ये? तो आज के सेशन में हम इतने ही क्वेश्चंस रखते हैं। आई होप आपको क्वेश्चंस समझ में आए होंगे, सेशन में मज़ा आया होगा और कई सारी नई चीज़ें सीखने को मिली होंगी, और इस नई अप्रोच को आप बार बार क्वेश्चन से प्रैक्टिस करोगे तो आप इसमें परफेक्ट हो जाओगे। ठीक है, सेशन पसंद आया हो तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर अब तक चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिएगा। कोई आपका अप्रिशिए अप्रिसिएशन है, कोई फीडबैक है, कोई कमेंट है तो ज़रूर कमेंट में मेंशन कीजिए। ठीक है, और कोई अच्छा लिखते हैं तो डेफिनेटली अच्छा लगता है वो चीज़। और कहीं पे डाउट है किसी क्वेश्चन में आपको, तो कोई भी डाउट है, कुछ चीज़ समझ में नहीं आई है तो भी ज़रूर मेंशन कीजिएगा। आज के सेशन में इतना ही रखते हैं, और सेशन को अपने दोस्तों से भी ज़रूर शेयर कीजिएगा, जहाँ पे भी ग्रुप्स और रेलेवेंट चैनल्स हैं वहाँ पे भी शेयर कीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले सेशन में। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। बाय बाय, टेक केयर, ख्याल रखिए।